राम दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। बैंक निफ्टी के चार्ट को अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़बरदस्त चार्ट आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले देखिए, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस लेवल को। देखिए, ये लेवल मैं आपको ऊपर की साइड का दिखाना चाहूँगा और यहाँ पे मैं एक कॉलम भी आपके लिए बनाना चाहूँगा। देखिए, इस कॉलम को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। ये कॉलम आपका देखिए इस लेवल से और इस लेवल तक बनता है। देखिए इस जगह, ठीक है। अब ये दो दिन का कॉलम है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे दो दिन का आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको देखिए, आपको देखने को मिलेगा कि ऊपर के लेवल पे देखिए, ऊपर के लेवल पे अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ छत्तीस हज़ार पाँच सौ, छत्तीस हज़ार पाँच सौ का, और नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए आपको छत्तीस हज़ार दो सौ, ठीक है। ये आपके दो लेवल दिखाई दे रहे हैं। बीच में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो रेंज आपको देखने को मिलती है तीन सौ पॉइंट की, ठीक है। कल हमने आपसे क्या बात की थी, कल हमने बात की थी कि भाई आपको दो कंडीशन में आपको बाइंग करना है। आपको जो सीई बाइंग करना है वो आपको दो कंडीशन में बाइंग करना है, ठीक है। मैंने आपसे कल भी बोला था इसके बारे में कि अगर बाज़ार इस जगह आपका जो ऊपर छत्तीस हज़ार पाँच सौ पार कर जाता है और प्लस क्लोजिंग दे जाता है, यानी अगर मैं बात करूँ आपका देखिए पंद्रह मिनट का कैंडल होना चाहिए, इस जगह पंद्रह मिनट का कैंडल होना चाहिए, नीचे की साइड ओपनिंग देना चाहिए, ऊपर की साइड क्लोजिंग देना चाहिए, ठीक है। अगर इस कंडीशन में आता है तो हम इस जगह क्या कर सकते हैं, बाइंग कर सकते हैं सेफ्टी के साथ। और अगर नहीं आता है तो हम सेफ्टी के साथ बाइंग नहीं कर पाएंगे और फिर हमारा उस जगह क्या होगा, हमारा उस जगह क्या होगा, लॉस होगा, ठीक है। अगर आपने आज देखा होगा तो आज मैंने टेलीग्राम पर कोई भी कॉल नहीं दिया, कोई भी कॉल नहीं दिया। उसका क्या रीज़न था भाई, मैंने क्यों नहीं दिया ऐसा? क्योंकि अगर आप देखोगे तो बाज़ार में देखिए वो मूवमेंट नहीं थी। एक बार मुझे ऐसा लगा भी था कि बाज़ार में इस जगह देखिए वो मूवमेंट आने वाली है, मैं कॉल देने भी जा रहा था, लेकिन लास्ट में अगर आप देखोगे, देखिए मैं अक्सर क्यों कहता हूँ यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। उससे पहले देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा आज के जो वीडियो का लाइक है वो पंद्रह सौ लाइकों का टारगेट है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आप सभी लोग इस लाइक के टारगेट को पूरा करोगे। अब देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, मैंने ऐसा जो मैं आपको कॉल देने वाला था वो मैंने कॉल क्यों नहीं दिया। देखिए यहाँ पे देखिए इस जगह अगर आप देखोगे पहला कैंडल, दूसरा कैंडल और तीसरा कैंडल, आपका टाइम फ्रेम क्या है यहाँ पे देखिए पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है। यानी अगर मैं बात करूँ जो तीसरे कैंडल पे देखिए इसने क्लोजिंग नहीं दी, जबकि ये क्लोजिंग दे सकता था लेकिन क्लोजिंग नहीं दी। देखिए देखिए कहाँ तक गया था ये, इस जगह आपका छत्तीस हज़ार पाँच सौ बीस पे, ठीक है, इस जगह तक गया तो इसने क्लोजिंग नहीं दी। अगर आप रूल को फॉलो करोगे तो रूल को फॉलो करने से क्या होता है, आपको बेनिफिट होता है। अब सोचिए मैं इसमें इसी कैंडल पे आपको कॉल देता तो इस कैंडल पे देखिए कितना बड़ा आपको लॉस देखने को मिलता है। देखिए इस वाली, यानी अगर मैं बात करूँ ऊपर से इसमें जो गिरावट आपको देखने को मिली वो देखिए छत्तीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये की देखने को मिली। यानी अगर मैं बात करूँ ऊपर के लेवल से, ऊपर के लेवल से आपको 220 पॉइंटों की आपकी गिरावट देखने को मिली, और वो भी अगर मैं बात करूँ सिंगल कैंडल में, सिंगल कैंडल में इतनी बड़ी गिरावट, सोचिए। और इसी लेवल पे अगर आप देखोगे दो बार, देखिए तीन बार ऐसी गिरावट आई थी। सबसे पहले मार्केट ऊपर ओपन हुआ, फिर नीचे आया, फिर ऊपर ऊपर ओपन हुआ, फिर नीचे आया। यानी देखिए एक बार भी इसने ऊपर के लेवल पे नहीं दी। उसके बाद फिर जाने की कोशिश किया लेकिन नहीं गया, फिर उसके बाद फिर जाने की कोशिश किया लेकिन नहीं गया। तो यहाँ पे क्या हमने आज इग्नोर किया बैंक निफ्टी को, लेकिन मैंने निफ्टी की जो वीडियो बनाई थी आपके लिए ज़बरदस्त, उसमें तो ज़बरदस्त प्रॉफिट बना होगा आप सभी का, क्योंकि वहाँ पर मैं आपको लेवल भी। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। काफ़ी ज़बरदस्त आपको कॉल दिए जाते हैं, आपको लेवल दिए जाते हैं, आपको बताया जाता है, आपको सिखाया जाता है, और पोजिशनल कॉल तो ज़बरदस्त होते हैं। ये हमारे कुछ मेंबर्स हैं जिनका काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है। अगर आप हमारे पेड ग्रुप में भी ज्वाइन होना चाहते हो, हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए किसी भी एक में और हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। साथ ही साथ अगर आपको ऑनलाइन क्लास का बेनिफिट लेना है तो आप हमारे ऑनलाइन क्लास का भी बेनिफिट ले सकते हो हमारे साथ अकाउंट ओपन करके।
भी बता के गया था आपको, मैं समझा के भी गया था। अब देखिए यहाँ पे अब मैंने आपको पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन किया। पंद्रह मिनट के चार्ट पे देखिए बिल्कुल ध्यान से देखिए, ठीक है, इस चीज़ को आपको देखिए ध्यान से समझना है। सबसे पहले देखिए मैं आपको ये चार्ट को छोटा ही कर देता हूँ जिससे आपको ये चीज़ें समझ में आए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको देखिए समझ में आएगा। अब बाजार देखिए इसके नीचे क्यों नहीं जा रहा है आपका, जो मैंने आपको जो लेवल दिखाया है ये वाला लेवल जो देखिए इस जगह छत्तीस हज़ार दो सौ के नीचे क्यों नहीं जा रहा है बाजार, ठीक है। आपको समझ में आया ये क्यों नहीं जा रहा है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इसमें काफ़ी बड़ा देखिए सपोर्ट है, काफ़ी बड़ा सपोर्ट है। अब ये कैसे पता चला मुझे कि यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे अगर आप देखोगे देखिए चार तारीख से लेके आपका देखिए यहाँ पे ये अट्ठाईस तारीख, ठीक है, अठारह तारीख, अठारह तारीख तक अगर आप देखोगे तो इसने काफ़ी बार कोशिश किया इसके ऊपर जाने की। यहाँ पे देखिए काफ़ी बार कोशिश किया लेकिन नहीं गया। इसमें जो नीचे का रेंज बन के हुए आता था वो नीचे का रेंज देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ये नीचे का रेंज है। यानी अगर मैं बात करूँ तो इस जगह देखिए पैंतीस हज़ार छः सौ से लेके ऊपर की साइड अगर आप देखोगे तो ऊपर की साइड इसमें देखिए छत्तीस हज़ार दो सौ, इसमें जे रेंज बनी हुई थी। देखिए जे रेंज आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, जे रेंज इसमें कंटिन्यू थी।
दिखाई दे रहा है। और ऐसा नहीं एक दिन का ये खेलता या दो दिन का था या तीन दिन का था या चार दिन का था, ये काफ़ी लंबा समय तक ये चला। और जो आपका देखिए यहाँ पे रजिस्टेंस होता है, जो आपका रजिस्टेंस होता है वो आने वाला क्या हो जाता है, सपोर्ट हो जाता है। और जो आपका सपोर्ट होता है वो आने वाला क्या हो जाता है, रजिस्टेंस हो जाता है। तो यहाँ पे जो आपका रेजिस्टेंस था वो अब सपोर्ट का काम करेगा। और जो पहले सपोर्ट था उसने देखिए सपोर्ट को तोड़ा था, तो ये आपको पूरी गिरावट देखने को मिली थी, जो कि इस जगह पैंतीस हज़ार छः सौ से आपका नीचे की साइड आपको मैं दिखाना चाहूँगा, जो कि आपको पैंतीस हज़ार के आसपास की गिरावट देखने को मिली थी। यानी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको 600 पॉइंटों के आसपास की गिरावट देखने को मिली थी इस पूरे मूवमेंट में, ठीक है। कितने की देखने को मिली थी, 600 पॉइंटों की, ठीक है। अब ये हमारा क्या इस जगह सपोर्ट हुआ और ये हमारा देखिए अब ये सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। तो दो चीज़ें हमको समझ में आ चुकी हैं भाई कि एक तो देखिए इस जगह हमारा जो छत्तीस हज़ार दो सौ का सपोर्ट है और ऊपर की साइड अगर मैं बात करूँ तो ऊपर की साइड का जो आपको एक रजिस्टेंस देखने को मिलता है वो छत्तीस हज़ार छः सौ से लेके आपको देखिए छत्तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास का देखने को मिलता है, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आई। अब देखिए वन आवर्स का चार्ट ओपन किया, इस पर अपन जानेंगे कि भाई बाज़ार में आप काम कैसे करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दो चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ। इन लेवलों को बिल्कुल ध्यान से देखिए, क्योंकि अगर आप इनको देखोगे जब ही आप पैसा कमा सकते हो। इससे पहले देखिए अपन पहले का देखते हैं कि भाई पहले क्या हुआ था। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखिए 24 तारीख से लेके आपका जो बाज़ार में जब पूरा कंसोलेट हुआ था वो 28 तारीख तक हुआ था। यानी अगर मैं बात करूँ कहीं ना कहीं इस जगह तीन से लेके चार दिन देखिए मार्केट इस जगह कंसोलेट हुआ। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे अपन लेके चलते हैं कि भाई यहाँ पे भी इतना कंसोलेट हो सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे देखिए क्या कर सकते हैं कि अगर बाज़ार इस जगह देखिए नीचे की साइड आता है तो यहाँ पे देखिए आपका छत्तीस हज़ार दो सौ के आसपास अगर बाज़ार मिलता है आपको तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, सीई बाइंग कर सकते हो। क्या बाइंग कर सकते हो, सीई बाइंग कर सकते हो, ठीक है। इसमें जो आपके टारगेट होंगे वो टारगेट आपको क्या देखने को मिलेंगे, 300 पॉइंट के टारगेट। कितने पॉइंटों के टारगेट, 300 पॉइंट के टारगेट। पहला जो टारगेट होगा वो छत्तीस हज़ार तीन सौ का होगा, ठीक है। दूसरा टारगेट आपका इस जगह छत्तीस हज़ार चार सौ का होगा और तीसरा टारगेट आपका छत्तीस हज़ार पाँच सौ का होगा, ठीक है। लेकिन आपको कब बाइंग करना है इस जगह मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसके बारे में भी देखिए मैं ज़रूर आपको बताना चाहूँगा। ये आपका एक कैंडल है, ठीक है, आपका कैंडल है इस जगह, लेकिन ये कैंडल आपका जो आपका ओपनिंग हुआ है, क्लोजिंग आपका इस जगह छत्तीस हज़ार दो सौ के नीचे नहीं होना चाहिए। अगर ये इसके नीचे क्लोजिंग देता है तो वहाँ पे क्या होगा, बेरिश पॉइंट आ जाएगा। तो कोशिश कीजिए इसके ऊपर ही बाइंग करने की, ठीक है। जैसे कि मैं आपको समझाना चाहूँगा, मान लीजिए ये आपका एक लेवल है, ठीक है, ये मार्केट आपका इसमें देखिए मूवमेंट कर रहा है, ठीक है।
इसमें मूवमेंट करने के बाद देखिए यहाँ पे जो आ रहा है तो यहाँ पे हमको अपॉर्चुनिटी मिली, लेकिन इसने जैसे ही इसको क्रॉस किया तो वहाँ पे ब्रेक डाउन हो जाएगा, ठीक है। तो ब्रेक डाउन हमको नहीं होने देना है, हमको इसके ऊपर ही बाइंग करना है, ठीक है। और इसमें जो हमको टारगेट देखने को मिलेंगे वो कितने पॉइंटों के देखने को मिलेंगे, जो कि मैंने अभी आपको बताया 300 पॉइंट के, ठीक है। बाइंग कब करना है, 36,200 के आसपास, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक और चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगा। अभी तो हमने समझा कि भाई आपको सीई कब बाइंग करना चाहिए, लेकिन अब काफ़ी लोग ऐसे होंगे जिनको शॉर्ट भी करना है, ऊपर के लेवल से शॉर्ट करना है। तो शॉर्ट करने का देखिए बहुत अच्छा तरीका आपको एक ही बताना चाहूँगा। आपको सबसे पहले 15 मिनट का कैंडल लगाना है इस जगह, ठीक है। अभी जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि मैं भाई आपको कॉल देने वाला था, लेकिन वो मूवमेंट नहीं देखने को मिला। सबसे अच्छी चीज़ है देखिए, अगर आपको मार्केट नहीं दिखाई दे रहा है कि भाई मार्केट में एक अच्छा पैसा बन सकता है कि नहीं बन सकता, आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो उसको छोड़ दीजिए। क्यों लेना भाई रिस्क, क्यों लेना है? लॉस लेने का ज़्यादा शौक है क्या? नहीं है ना भाई। आपका जो प्रॉफिट हुआ उसको संभाल के रखिए। जब हमको मार्केट अपॉर्चुनिटी देगा तो हमको उसको हम लेंगे, ऐसा नहीं है कि हम नहीं लेंगे। लेकिन जब मार्केट आपका अपॉर्चुनिटी नहीं दे रहा है तो उसको ज़बरदस्ती क्यों लगे रहना भाई उसमें कुछ भी करने के लिए, हाँ। अब देखिए सेलिंग किस जगह करना है। सेलिंग करने का मुझे सबसे अच्छा जो तरीका लगता है वो इस जगह देखिए, अगर बाज़ार आपको देखिए इस जगह 36,500 के समथिंग मिलता है तो उस जगह देखिए हम इस जगह पीई बाइंग कर सकते हैं। पीई बाइंग करने के बाद देखिए हमारे जो टारगेट होंगे वो नीचे की साइड होंगे, यानी अगर मैं बात करूँ 36,200 तक ही टारगेट देखने को मिलेगी। कितने टारगेट देखने को मिलेंगे? 36,200। और इसमें भी हमको 300 पॉइंट की रेंज है, क्योंकि बाज़ार एक रेंज में है। देखिए बाज़ार दो तरीके से काम करता है, एक ऐसे काम करता है जो होता है अपना बुलिश चार्ट, ठीक है। एक बाज़ार ऐसे काम करता है जो होता है अपना बेरिश चार्ट, ठीक है। दूसरा मार्केट काम करता है इस टाइप का, जो होता है अपना कंसुलेट चार्ट। तो अभी बाज़ार क्या कर रहा है, अभी बाज़ार इस जगह कंसुलेट कर रहा है, ठीक है। अभी बाज़ार इसमें क्या कर रहा है, कंसुलेट कर रहा है। ये क्या था, ये गिरावट वाला चार्ट था। ये क्या था, ये बुलिश चार्ट था, ठीक है। तो तीनों चार्ट मैंने आपको इस जगह दिखा दिए। तो अब बेरिश में हमको क्या करना है, बेरिश में देखिए हमको इस जगह 300 पॉइंट के लिए काम करना है। हम पुट कब बाइंग करेंगे इस जगह, जब आपका 36,500 पे होगा। इस जगह हम 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाएंगे। अब काफ़ी लोगों का एक और सवाल आता है कि स्टॉप लॉस किस में लगाना है, आपने जो कॉल बाइंग किया उसमें लगाना है क्या बैंक निफ्टी। देखिए स्टॉप लॉस का मतलब कि अगर आपका बाज़ार इस जगह 36,550 के ऊपर निकल जाता है तो हम अपने कॉल या पुट में से बाहर निकल जाएंगे, ठीक है।
अब इस जगह जो हमको टारगेट देखने को मिलेगा वो छत्तीस हज़ार चार सौ का पहला टारगेट, इस जगह देखिए छत्तीस हज़ार तीन सौ का दूसरा टारगेट और छत्तीस हज़ार दो सौ का तीसरा टारगेट। यानी अगर मैं बात करूँ तीन टारगेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। काफ़ी सिंपल देखे, जितना सिंपल मैं आपको कर सकता हूँ उतना सिंपल मैंने आपको किया है। ये टारगेट मैंने आपको यहाँ पे बता दिए, कैसे काम करना है वो आपको बता दिए, यहाँ पे आपको कैसे बाइंग करना है वो मैंने आपको बता दिया। तो 1500 लाइक का देखिए टारगेट है, उसको पूरा कीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को भी लाइक कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।